nupur Sharma को सस्पेंड कर दिया, उनसे उनका बयान वापस लेने के लिए कहा गया, जो उन्होंने वापस ले भी लिया। तो क्या अब ये गारंटी है कि जो कानपुर में हुआ वो फिर कभी किसी और शहर में नहीं होगा? और जो कानपुर में हुआ वैसा ही तो बाकी के शहरों में भी पहले हुआ था, वो क्यों हुआ था? तब तो किसी nupur Sharma ने कोई बयान नहीं दिया था। एक बयान पर Saudi Arabia, Iran, इस तरह की कंट्रीज आपके सामने आकर के तन जाते हैं और हम डर जाते हैं। ये किस तरह की फॉरेन पॉलिसी है? यदि भारत को Saudi Arabia की ज़रूरत है तो Saudi Arabia को भी भारत की आवश्यकता है। उनके टॉप फाइव ऑयल इंपोर्टर्स में भारत आता है चौथे स्थान पर। करीब 11 बिलियन डॉलर्स का इंपोर्ट भारत Saudi Arabia से करता है। और सम्मान और सहिष्णुता की जो एक अपेक्षा करी जाती है वो तो समझ में आने वाली बात है कि ये एक टू वे प्रोसेस है। सम्मान और सहिष्णुता यदि आप देंगे तो आपको मिलेगी। सिर्फ एक ही पक्ष से सम्मान की अपेक्षा करी जाए, सिर्फ एक ही पक्ष से सहिष्णुता की अपेक्षा करी जाए, ये तो लोकतंत्र नहीं हुआ, ये तो डेमोक्रेसी नहीं हुई। शिवलिंग का प्रकटीकरण जब से हुआ है तभी से सभी मुल्ला मौलवी आकर के टेलीविजन चैनल्स पर, पब्लिक प्लेटफॉर्म पर आकर के उसे फव्वारा बता रहे हैं। क्या ये अपमान नहीं है? ठीक है, वो अभी तक प्रूव नहीं हुआ है कि वो शिवलिंग ही है, तो ये भी तो प्रूव नहीं हुआ है कि वो फव्वारा ही है। तो जब तक प्रूव नहीं होता तब तक क्या हम अपने बयान को रोक नहीं सकते हैं? जी हिंदुस्तान करके एक मीडिया चैनल है जिस पर एक मौलवी साहब आते हैं एक पब्लिक डिबेट में और ये कहते हैं कि यदि हमें पता होता कि इस कुएं के अंदर एक शिवलिंग है तो हम इसे बहुत पहले ही उखाड़ करके फेंक देते, इसे तोड़ देते। ऐसा ये एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पर कह रहे हैं। इस पर तो कोई बयान नहीं आया, इस पर तो कोई दंगा नहीं हुआ, एक एफआईआर भी नहीं लॉन्च करी गई। पर फिर भी सभी तरह की सहिष्णुता केवल एक ही पक्ष से अपेक्षित है। nupur Sharma के इस बयान पर ऐसा मुझे विश्वसनीय व्यक्तियों के वीडियो से, उनकी बातों से जो समझ में आया है कि nupur Sharma ने जिस हदीस का ट्रांसलेशन हिंदी में किया वो हदीस सैयद बुखारी हदीस 5134 है, <clears throat> यानी कि ये मेंशन्ड है। और अब कहाँ है वो फेमिनिज्म वाली ब्रिगेड, अब कहाँ है वो फ्री स्पीच वाली ब्रिगेड? अब कहीं पर भी सहिष्णुता नहीं दिख रही है। जब सरतन से जुदा, जब रेप कर देंगे वाले बयान आ रहे हैं, जब सर के फतवे जारी हो रहे हैं, तब कोर्ट कोई स्वतः संज्ञान नहीं ले रहा है।
ये भारत में क्या हो रहा है कि आरएसएस प्रमुख जिस तरह के बयान दे रहे हैं, Sadhguru आकर के जिस तरह से gyanvapi से अपना पल्ला झाड़ रहे हैं, इस तरह के सशक्त जब व्यक्ति इस तरह के बयान दे रहे हैं तो एक भारतीय किस ओर देखेगा? और इसी समय SHIVAJI की प्रासंगिकता बहुत अधिक बढ़ जाती है। एक किसी युद्ध में SHIVAJI के सिपाहियों ने मुगलों को धकेल दिया, पछाड़ दिया और उन्हें उनके एक शिविर से एक मुस्लिम महिला मिली। वो उस मुस्लिम महिला को SHIVAJI के पास लेकर के आए। उनके एक सिपाही ने इस मुस्लिम महिला के साथ में बदतमीजी करी थी, जिस पर SHIVAJI ने उस सिपाही को दंड भी दिया था और फिर उस मुस्लिम महिला से यह कहा था कि माता, आप कितनी सुंदर हैं, मैं सोच रहा हूं कि यदि मैं आपके गर्भ से पैदा होता तो मैं भी कदाचित आप ही की तरह सुंदर होता। यह होता है एक महिला का सम्मान, ये होती है सहिष्णुता। SHIVAJI के समय क्या माहौल रहा होगा, किस तरह का वातावरण होगा, और तब भी जिस तरह की सम्मानजनक बात SHIVAJI करते हैं, ये प्रेरणा है। हम अपने प्लेटफॉर्म पर कहानियां बताते हैं, अपने पूर्वजों की कहानियां बताते हैं, भारत की कहानियां बताते हैं, तो कहानियां सिर्फ सुनने के लिए नहीं होती हैं, इनसे प्रेरणा लेनी होती है, अपने सम्मान के लिए खड़ा होना होता है, दूसरों के सम्मान की रक्षा करनी होती है। जो आज के समय में जितने भी सशक्त व्यक्ति हैं उनसे ऐसा होता नहीं दिख रहा है। एक इस देश का बहुत बड़ा तबका, इस देश के 80% जो लोग हैं वो केवल वोट्स के लिए भुनाए जाते हैं। अयोध्या में जो हुआ वो जन जागरण था। काशी विश्वनाथ में जो हो रहा है वो भी जनता के कारण ही हो रहा है, और जो मथुरा में भी होगा वो भी केवल जनता के जागरण के कारण ही होगा। उस पर यदि आपने एक भव्य मंदिर का निर्माण कर दिया तो इसका श्रेय भी जनता को ही जाता है। मेरी इन बातों पर आपकी टिप्पणी क्या है, आप क्या सोचते हैं, वो कृपया करके कमेंट सेक्शन में बताइएगा।